Hey guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है दिव्यश और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Income tax के नए वाले पोर्टल पे आपको अपना Bank Account जो है किस तरह से यहाँ पे प्री वैलिडेट कराना है। जैसा सभी आप लोगों को पता होगा कि Refund जो है जल्दी से जल्दी अगर आपको इशू कराना हो तो आपको अपना Bank Account जो है प्री वैलिडेट कराना पड़ता है। एवं नए वाले जो पोर्टल है उसके ऊपर जब आप अपनी रिटर्न भी फाइल करेंगे तो आपको वहाँ पर कंपलसरी हो जाएगा कि आपको अपने Bank Account को प्री वैलिडेट कराना ही होगा। वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप एक एक्सपर्ट के थ्रू अपनी Income tax रिटर्न फाइल करवाना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए गाइस करते हैं वीडियो को शुरू। तो गाइस सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन करना है। आपका जो पुराना वाला आईडी एंड पासवर्ड है जो पुराने पोर्टल पर चलता था वही नए पोर्टल के ऊपर चलेगा। तो गाइस जैसे आप लॉगिन कर लेते हैं इस टाइप का एक इंटरफेस आता है। उसके बाद में कुछ नहीं करना, आपको अपनी यहाँ पे प्रोफाइल के अंदर जाना पड़ेगा, यहाँ पे क्लिक करना है और माई प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप क्लिक करेंगे आपकी पूरी की पूरी यहाँ पे प्रोफाइल जो है खुल जाएगी, जिसमें आपका name, date of birth, PAN number, Aadhaar number, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी होगी। यहाँ पे अगर आपको कुछ चेंज करना है तो यहाँ पे आसानी के साथ में आप कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे सिर्फ Bank Account की बात करूंगा तो यहाँ पे आप साइड में देखेंगे माई Bank Account लिखा होगा, तो यहाँ पे सिंपली आपको माई Bank Account के ऊपर क्लिक करना है। जैसे गाइस आप क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं यहाँ पे तीन टैब्स दी हुई है, edit bank account, failed bank account and remove bank account. तो आपको सिंपली एडिट Bank Account के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे देखिए ऊपर टॉप में दिया हुआ है ऐड Bank Account, तो इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे सबसे पहले आपका अकाउंट नंबर पूछा जाएगा, तो आपका जो भी अकाउंट नंबर है वो आपको सिंपली इस यहाँ पे मैंने अपना Bank Account number और उसके बाद में अकाउंट टाइप में आकर आपका सेविंग है, करंट है, जो भी है वो आपको चूज करना है। अकाउंट होल्डर टाइप में आपको प्राइमरी ज्वाइंट करना है, अगर जॉइंट अकाउंट है तो जॉइंट में डालना है। आईएफएससी कोड में सिंपली आपको आईएफएससी कोड डालना है। अब गाइस यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे कुछ बैंक है जिसमें आप evc का ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें आपको मोबाइल नंबर डालना पड़ता है। लेकिन अगर मान लीजिए आपका ऐसी जगह पे Bank Account है जो कि बेसिकली ये पोर्टल सपोर्ट नहीं करता, तो ये सिर्फ एक तरह से Refund के लिए यूज में होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ भी आ रहा है this account can be added for receiving refund but EVC can not be enable for this account, enable EVC option available for following banks. तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ द बैंक दे रखा है। तो गाइस अभी ये लिस्ट ऑफ द बैंक्स यहाँ पे अपडेटेड नहीं हुई, लेकिन हाँ जल्दी यहाँ पे अपडेटेड हो जाएगी। तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि बेसिकली evc के लिए आप अनेबल भी करना चाहते हैं तो आपको अपना वही मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा जिसके ऊपर आपके बैंक के एसएमएस वगैरह रिसीव होते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैं सिंपली वैलिडेट के ऊपर क्लिक कर दूंगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी रिक्वेस्ट ले ली गई है और ऑटोमेटिकली 10 से 12 घंटे डेज के वर्किंग डेज के अंदर ऑटोमेटिकली जो मेरा वैलिडेशन स्टेटस है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। उसके बाद में मेरा जो भी टीडीएस Refund होगा जब मैं अपनी रिटर्न फाइल करूंगा तो उसके अंदर बेसिकली ऑटोमेटिकली मेरा Bank Account फैच होकर आ जाएगा और फटाफट से मेरा जो Refund भी है उसी इसी अकाउंट के अंदर यहाँ पे बेसिकली इशू हो जाएगा। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. आने वाले मैं वीडियोस में आपको बताऊंगा कि आपको अपनी Income tax रिटर्न यहाँ पे किस तरह से फाइल करनी है। Thank you guys, thank you.